हेलो एवरीवन, आज की इस क्लास में समाजशास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखने वाले हैं। प्रश्नों की संख्या तीस रहने वाली है एंड ये जो क्वेश्चंस हैं वो आपके आने वाले exams NET, PGT, GIC, assistant professor and others exams के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। इससे पहले एक क्लास कल हो चुकी है एंड क्लास स्टार्ट हो इससे पहले आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आप NET, JRF, PGT, GIC या फिर ASSISTANT PROFESSOR एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर यहाँ से आप अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोज़ के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। यहाँ तक हो गया था, चलिए अब यहाँ से शुरू करते हैं। प्रश्न है, इनमें से कौन सा सही नहीं है? आइए देख लेते हैं। समायोजन संघर्ष से सहयोग की ओर बढ़ने का प्रथम चरण है। सहयोग समाज के समान उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक है। संघर्ष से एकीकरण की ओर बढ़ने का प्रथम चरण सहयोग है और अंतिम आत्मसात, या फिर उपयुक्त सभी यहाँ पर सही हैं। सही क्या हो जाएगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? इस प्रश्न का सही उत्तर यहाँ पर क्या होगा? समायोजन, सहयोग, संघर्ष, ये सभी आपको पढ़ाया जा चुका है। सोशल प्रोसेस, सामाजिक प्रक्रिया से संबंधित जो क्लासेस हुई थी उनमें। एंड आप में से जितने भी लोग चैनल पर पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं वे सभी चैनल का प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लीजिए। अभी तक जितने भी क्लासेस हुई हैं, जितने भी टॉपिक्स कंप्लीट कराए गए हैं, सभी का फोल्डर बना दिया गया है। यहाँ पर सही होगा ऑप्शन सी। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। संघर्ष से एकीकरण की ओर बढ़ने का जो प्रथम चरण है वो सहयोग नहीं कहलाता है, वो व्यवस्थापन कहलाता है। ठीक है, क्या कहलाता है? व्यवस्थापन कहलाता है। और अंतिम जो चरण होता है वो आत्मसात है, ये सही है। ठीक है, पहला जो चरण है वो व्यवस्थापन है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। व्यवस्थापन की बात की जाए तो यह एक सहयोगी सामाजिक प्रक्रिया है। क्या है? सहयोगी सामाजिक प्रक्रिया है, सहयोगी सामाजिक प्रक्रिया है व्यवस्थापन। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। और व्यवस्थापन की अगर बात की जाए तो यह समाज में व्यक्ति या समूह को जोड़ने वाली प्रक्रिया मानी जाती है। समूह में, ये समाज में व्यक्ति या समूह को जोड़ने वाली प्रक्रिया है। समनर ने व्यवस्थापन के बारे में क्या कहा है? समा, जो समायोजन या इसे हम व्यवस्थापन कहते हैं, समनर ने इसे विरोधपूर्ण सहयोग कहा है। ठीक है, याद रखिएगा, समनर, समनर हैं, समनर ने समायोजन या व्यवस्थापन आप कहें एक ही है।
इसे विरोधपूर्ण, ठीक है, विरोधपूर्ण सहयोग कहा है। समायोजन या व्यवस्थापन विरोधपूर्ण सहयोग है, ये किसके द्वारा कहा गया है? समनर के द्वारा कहा गया है। व्यवस्थापन एक सहयोगी सामाजिक प्रक्रिया है, ठीक है। गिलिन एंड गिलिन का नाम आता है तो इन्होंने सामाजिक प्रक्रिया के तीन प्रकार बताए थे। पहला था समान सामाजिक प्रक्रिया, दूसरा था सहयोगी सामाजिक प्रक्रिया और तीसरा था असहयोगी सामाजिक प्रक्रिया। इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है किसने इस तरीके से सामाजिक प्रक्रिया के प्रकार बताए, तो आप क्या कहेंगे? गिलिन एंड गिलिन को टिक करेंगे। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है या किसका विचार है कि एक सामाजिक एक सामाजिक वर्ग उन व्यक्तियों अथवा परिवारों का योग है जिनकी आर्थिक स्थिति लगभग समान होती है। ऑप्शंस में है Max Weber, Karl Marx, Ogburn and Nimkoff, Gouldner यहाँ पर विकल्प दिए गए हैं। इनमें से किसका विचार है कि एक सामाजिक वर्ग उन व्यक्तियों अथवा परिवारों का योग है जिनकी स्थिति जिन, जिनकी आर्थिक स्थिति लगभग समान होती है? यहाँ पर सही होगा गुल्डनर, ठीक है, गुल्डनर होगा ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, डी यहाँ पर सही हो जाएगा। और कार्ल मार्क्स की बात की जाए तो इन्होंने वर्ग को आर्थिक आधार पर परिभाषित किया था, ठीक है। आधार क्या था वर्ग को परिभाषित करना का? आर्थिक आधार था। और मैक्स वेबर ने वर्ग को ऐसे व्यक्तियों का समूह कहा था जिनके जीवन अवसर समान होते हैं। जीवन अवसर क्या है? समान है, ठीक है, जीवन अवसर समान प्राप्त होते हैं उन्हें वर्ग को, ऐसे वर्ग को एक ऐसा जो वर्ग है, क्लास है, उसे ऐसे व्यक्तियों का समूह कहा था जिनके समान जीवन अवसर प्राप्त होते हैं, जिनके वर्ग की जो स्थिति होती है, उनके जो मार्केट सिचुएशन है उसे इन्होंने बताई थी। और कार्ल मार्क्स वाला पूछा जाता है इन्होंने किस आधार पर वर्ग को परिभाषित किया है, तो आर्थिक आधार पर इसे परिभाषित किया है। प्रश्न है, संस्कृति मनुष्य की मौलिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए उद्देश्यपूर्ण क्रियाओं की संगठित व्यवस्था है या कथन किसका है? रूथ बेनेडिक्ट, टाइलर, मैलिनोवस्की, दुर्खीम यहाँ पर विकल्प दिए गए हैं। संस्कृति मनुष्य की मौलिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए उद्देश्यपूर्ण क्रियाओं की संगठित व्यवस्था है या किसका कहना है? संस्कृति कल्चर इस क्लास इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया जा चुका है। यहाँ पर सही होगा मैलिनोवस्की, ठीक है, मैलिनोवस्की होगा। मैलिनोवस्की ने मानवीय आवश्यकता का सिद्धांत दिया था, ठीक है, मानवीय आवश्यकता का जो सिद्धांत है वो मैलिनोवस्की द्वारा दिया गया है। प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक आवश्यकताओं की बात की थी, टोटल तीन आवश्यकताएं बताई थी इन्होंने, और इन आवश्यकताओं की जो पूर्ति का जो साधन है, ठीक है, पूर्ति का जो साधन है वो किसे बताया था इन्होंने? संस्कृति को बताया था। पूर्ति का साधन क्या है? संस्कृति है, और इस संस्कृति का निर्माण व्यक्तियों ने किया है अपनी इन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए, ठीक है।
इस तरीके से इन्होंने कल्चर को डिफाइन किया है मैलिनोवस्की ने। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, सामाजिक विनिमय सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? Marx, Peter Blau, Alfred Schutz, Levi Strauss यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सामाजिक विनिमय सिद्धांत का जो प्रतिपादन है इनमें से किसके द्वारा किया गया है? यहाँ पर सही होगा पीटर ब्लाउ। ठीक है, पीटर ब्लाउ ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और इनके अगर कुछ हम बुक्स देख लेते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, जैसे कि एक है द अमेरिकन ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर, ठीक है, द अमेरिकन ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर, ये एक इनकी पुस्तक है। इसके अलावा एक है formal organisation, formal organisation a comparative approach, ठीक है, formal organisation a comparative approach, the American occupational structure, ये दो इनकी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि अपराध वह क्रिया है जिसे राज्य ने सामूहिक कल्याण के लिए हानिकारक घोषित किया है और जिसके कर्ता को दंडित करने की शक्ति राज्य में है? ऑप्शंस हैं Landis and Landis, Elliott and Merrill, Ross, Mead, यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या होगा? अपराध क्राइम वह क्रिया है जिसे राज्य ने सामूहिक कल्याण के लिए हानिकारक घोषित किया है और जिसके कर्ता को दंडित करने की जो शक्ति है वो राज्य में निहित है या किसके द्वारा कहा गया है। एंड क्राइम अपराध, इस पर भी क्लासेस ली जा चुकी हैं। यहाँ पर सही क्या होगा? लैंडिस एंड लैंडिस होगा, ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाएगा। इलियट मेरिल ने क्या कहा है अपराध के बारे में? इलियट मेरिल का कहना है कि अपराध समाज विरोधी ऐसा व्यवहार होता है जिसे समूह द्वारा अस्वीकार किया गया है, जिसके लिए समूह दंड निर्धारित करता है। ठीक है, समाज विरोधी ऐसा व्यवहार जिसे समूह अस्वीकार करता है, समूह द्वारा ऐसे व्यवहार को अस्वीकार किया जाता है जो कि समाज विरोधी है व्यवहार, और इस व्यवहार के लिए समूह द्वारा दंड भी निर्धारित किया जाता है, ऐसे व्यवहार को अपराध कहा जाता है। इस तरीके से अपराध को इलियट एंड मेरिल ने परिभाषित किया है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, समाज एक व्यक्तिगत विचारों के मध्य एक संबंध है या किसका कथन है? Max Weber, Parson, C H Cooley, Robert Park, यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। समाज एक व्यक्तिगत विचारों के मध्य एक संबंध है या किसका कहना है? सही क्या होगा यहाँ पर? सही यहाँ पर सी एच कूले हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। समाज को इन्होंने इस तरीके से परिभाषित किया है। आ, कूले की बात की जाए तो इन्होंने प्राथमिक समूह की अवधारणा दी थी। ठीक है, प्राथमिक समूह की जो अवधारणा है वो कूले द्वारा दी गई है। किस पुस्तक में इन्होंने ये अवधारणा दी है? पुस्तक का नाम है सोशल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, याद रखिएगा सोशल ऑर्गेनाइजेशन, ये 1909 में आती है पुस्तक। इस पुस्तक में प्राइमरी ग्रुप का कॉन्सेप्ट दिया। प्राथमिक समूह के बारे में इन्होंने क्या कहा, ऐसा व्यक्तियों का समूह जिनके मध्य आमने सामने का प्रत्यक्ष संबंध पाया जाता है उसे ही हम क्या कहते हैं, प्राथमिक समूह कहते हैं। इसके जो उदाहरण इन्होंने बताए हैं वो तीन बताए हैं। एक तो परिवार बताया है, ठीक है, परिवार, पड़ोस और मित्र समूह, ये तीन उदाहरण कूले द्वारा बताए गए हैं प्राइमरी ग्रुप के। और इसके अलावा इनकी एक अवधारणा और है, अर्ध प्राथमिक समूह, याद रखिएगा अर्ध प्राथमिक समूह, ये किसकी है, कूले की अवधारणा है। और कूले ने आत्मदर्पण, ठीक है, आत्मदर्पण का जो सिद्धांत है वो दिया है, जो कि समाजीकरण से संबंधित है। आत्मदर्पण का, आत्मदर्पण का जो सिद्धांत है वो समाजीकरण से संबंधित है, ये कूले के द्वारा दिया गया है। यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, आधुनिक औद्योगिक समाज के लिए समिति शब्द का प्रयोग किया गया था। विकल्प है पार्सन्स, जिन्सबर्ग, टॉनीस, मर्टन। यहाँ पर सही क्या हो जाएगा, आधुनिक औद्योगिक समाज के लिए समिति शब्द का प्रयोग इनमें से किसके द्वारा किया गया है। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, टॉनीज हो जाएगा। टॉनीज ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। टॉनीज ने समाजशास्त्र का जो उद्देश्य बताया था वो सामाजिक संबंधों का अध्ययन बताया था। सामाजिक संबंधों का अध्ययन ये समाजशास्त्र का क्या है, मुख्य उद्देश्य है, ये टॉनीज के द्वारा बताया गया था। और ये जो संबंध है, इन संबंधों का जो निर्माण होता है वो मानवीय इच्छाओं द्वारा होता है, ठीक है, मानवीय इच्छाओं द्वारा सामाजिक संबंधों का निर्माण होता है और इन संबंधों का जो अध्ययन है वो समाजशास्त्र करता है, ठीक है। और इन्होंने क्या कहा था कि ये जो इच्छाएं होती हैं, ठीक है, ये जो इच्छाएं हैं, ठीक है, ये जो मानवीय इच्छाएं हैं, ये सम, जो संबंध है उनको जन्म देती हैं। और इन्होंने कहा था दो तरह की इच्छाएं होती हैं, मानवीय इच्छाएं का कौन कौन सी हैं, दो हैं, एक प्राकृतिक है, ठीक है, और दूसरा क्या है, तार्किक, तार्किक इच्छा, और यहाँ पर ये प्राकृतिक इच्छा हो जाएगा। प्राकृतिक इच्छा की बात की जाए तो आ, ये किसमें हमें देखने को मिलेगी, ये समुदाय की विशेषता है, ठीक है, समुदाय में, और ये समिति में, ठीक है, ये समिति के अंतर्गत आ जाएगी, ये प्राकृतिक इच्छा समुदाय के अंतर्गत आ जाएगी। इसमें कैसे संबंध पाए जाएंगे, अनौपचारिक, इसमें औपचारिक, ठीक है। और इसमें सामुदायिक स्वार्थ जो होगा उसको महत्व दिया जाएगा, यहाँ पर व्यक्तिगत स्वार्थ को।
समिति में व्यक्तिगत स्वार्थ हो जाएगा, समुदाय में सामुदायिक स्वार्थ हो जाएगा। इसमें धर्म रूढ़ियों का महत्व ज़्यादा होगा, जो संपत्ति होगी वह सामुदायिक संपत्ति होगी, इसमें व्यक्तिगत संपत्ति होगी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, सभ्यताओं के संघर्ष की प्रस्थापना है कि उत्तर शीत युद्ध विश्व में लोगों की सांस्कृतिक और धार्मिक पहचान संघर्ष के प्राथमिक स्रोत होगी, यह विचार है। Sorokin, Samuel P Huntington, Toynbee, Spengler यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या हो जाएगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर सैमुअल पी हंटिंगटन होगा, बी यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है, the myth of caste system पुस्तक के लेखक कौन है? Levi Strauss, Ghurye, Narmadeshwar Prasad, D N Majumdar यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। The myth of caste system किसकी हो जाएगी? The myth of caste system Narmadeshwar Prasad की, ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है, किसका मत है कि पोलिश कृषक समाज तीन चरणों से होकर के गुजरा है? संगठन, विघटन तथा पुनर्गठन। Daniel Lerner, Daniel Bell, Redfield, Thomas and Nanke यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। पोलिश कृषक समाज तीन चरणों से होकर के गुजरा है, संगठन, विघटन तथा पुनर्गठन। यहाँ पर सही क्या होगा बताइए? राइट आंसर यहाँ पर थॉमस एंड नैनकी होगा, डी यहाँ पर राइट होगा। कृषक समाज की जो अवधारणा है वो रॉबर्ट रेडफील्ड द्वारा दी गई है। किस पुस्तक में दी गई है? पुस्तक का नाम क्या है? पीजेंट सोसाइटी एंड कल्चर, ये आती है 1956 में book. Peasant society and culture 1956 में आती है। इस पुस्तक में कृषक समाज की अवधारणा रॉबर्ट रेडफील्ड द्वारा दी गई है और कृषक समाज को इन्होंने अवशिष्ट समाज कहा था। इन्होंने, इनका कहना था कि जब हम ग्रामीण समाज से जनजाति समाज को अलग कर देते हैं तो जो शेष बचा हुआ अवशिष्ट भाग है उसको ही इन्होंने कृषक समाज कहा था। नेक्स्ट है, मानवीय इच्छाओं द्वारा निर्मित सामाजिक संबंधों का अध्ययन ही समाजशास्त्र का मुख्य लक्ष्य है या तर्क है। टॉनीज, वॉनविच, स्पेंसर, दुर्खीम यहाँ पर विकल्प दिए गए हैं। सही क्या होगा? मानवीय इच्छाओं द्वारा निर्मित सामाजिक संबंधों का अध्ययन ही समाजशास्त्र का मुख्य लक्ष्य है या तर्क किसका है? टॉनीज का है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और इन्होंने समाजशास्त्र को, ठीक है, समाजशास्त्र को तीन भागों में विभाजित किया था। पहला है विशुद्ध समाजशास्त्र, ठीक है, विशुद्ध समाजशास्त्र। दूसरा हो जाएगा व्यवहारिक।
दूसरा हो जाएगा व्यवहारिक समाजशास्त्र और तीसरा हो जाएगा प्रयोग सिद्ध समाजशास्त्र। ठीक है, ये तीन प्रकार है समाजशास्त्र के या तीन भागों में जो विभाजन है वो टॉनीज द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है, किसने इंग्लैंड की जेलों में बंद अपराधियों का अध्ययन सामाजिक सर्वेक्षण विधि से किया है? ऑप्शंस में White, John Howard, PV Young, Green दिए गए हैं। यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? यहाँ पर क्या होगा सही? इंग्लैंड की जेलों में बंद अपराधियों का अध्ययन सामाजिक सर्वेक्षण विधि द्वारा किसके द्वारा किया गया? समा, सामाजिक सर्वेक्षण विधि द्वारा इनमें से किसने अध्ययन किया है इंग्लैंड की जेलों में बंद अपराधियों पर? जॉन हॉवर्ड ने। बी यहाँ पर सही होगा। ठीक है, बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। प्रश्न है, साक्षात्कार मूल रूप से सामाजिक अंतरक्रिया की एक प्रक्रिया है या कहना है? ऑप्शन है Goode and Goode, Goode and Hart, Kingsley Davis, Mead Spencer. साक्षात्कार यानी इंटरव्यू मूल रूप से सामाजिक अंतरक्रिया की एक प्रक्रिया है यह किसके द्वारा कहा गया है? गुडे एंड हॉट के द्वारा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। ठीक है, ए यहाँ पर राइट आंसर है। लिंडमैन ने क्या कहा है साक्षात्कार के बारे में कि ये इसमें दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में ये क्या है, साक्षात्कार एक संवाद है, ठीक है, जिसमें मौखिक उत्तर प्रत्युत्तर शामिल होते हैं। ठीक है, साक्षात्कार एक आ, साक्षात्कार दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में एक संवाद है जिसमें मौखिक उत्तर प्रत्युत्तर होते हैं। ये इस तरीके से साक्षात्कार को परिभाषित लिंडमैन के द्वारा किया गया है और यहाँ पर good and hot option A यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है, किसने कहा है कि दीर्घ परंपरा एक शहरी घटना है तथा लघु परंपरा का दीर्घ परंपरा में परिवर्तन ही नगरीकरण है? ऑप्शंस है McKim Marriott, Milton Singer, Robert Redfield, S C Dubey. यहाँ पर क्या होगा सही? दीर्घ परंपरा एक शहरी घटना है तथा लघु परंपरा का दीर्घ परंपरा में परिवर्तन ही नगरीकरण है। इस तरीके से इन्होंने इनमें से किसने परिभाषित किया है? सही क्या होगा? राइट आंसर क्या हो जाएगा? मिल्टन सिंगर। ठीक है, मिल्टन सिंगर ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। मैरियट की बात की जाए मैकिम मेरिट ने, तो इन्होंने लघु और दीर्घ परंपरा के आधार पर स्थानीयकरण और सार्वभौमिकरण की अवधारणा दी थी। Milton Singer and McKim Marriott ने मिलकर लघु एवं दीर्घ परंपरा के आधार पर स्थानीयकरण सार्वभौमिकरण की अवधारणा दी थी। नेक्स्ट है, प्रकार्यवाद का सर्वप्रथम उल्लेख किस रचना में मिलता है? बुक्स दी गई हैं the rules of sociological method, the division of labour in society, principles of sociology, primitive culture. यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? राइट क्या होगा यहाँ पर बताइए?
सी होगा यहाँ पर प्रिंसिपल्स ऑफ sociology, ये किसकी है? स्पेंसर की है। ध्यान रखिएगा ये पुस्तक स्पेंसर की है, प्रिंसिपल्स ऑफ sociology. इसके अलावा और भी बुक्स हैं सोरोकिन की जो कि इंपॉर्टेंट है, जैसे कि है एक सोशल स्टैटिक्स, एक है इनकी सोशल स्टैटिक्स। इसके अलावा फर्स्ट प्रिंसिपल है, ठीक है, फर्स्ट प्रिंसिपल्स है। फिर एक इनकी आती है the study of sociology, the study of sociology हो जाएगी। और प्रिंसिपल्स ऑफ जो sociology ये पुस्तक है, इस पुस्तक को समाजशास्त्र की पहली पाठ्य पुस्तक माना जाता है, इसे आप ध्यान में रखेंगे। प्रिंसिपल्स ऑफ sociology इस पुस्तक को समाजशास्त्र की पहली पाठ्य पुस्तक माना जाता है और ये पुस्तक है स्पेंसर की। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है पर संस्कृति ग्रहण की निम्न विशेषताओं पर विचार करें। आइए देखते हैं। पर संस्कृति ग्रहण एक तरफा प्रक्रिया है। पर संस्कृति ग्रहण स्वेच्छा या दबाव दोनों दोनों ही प्रकार से हो सकता है। पर संस्कृति ग्रहण में संपर्क में आने वाली दोनों ही संस्कृतियों का संपूर्ण मिश्रण नहीं होता, बल्कि वे अपनी विशेषताएं भी बनाए रखती हैं। पर संस्कृति ग्रहण सांस्कृतिक संप्रेक्षण अर्थात एक समूह से दूसरे समूह में संस्कृति हस्तांतरण की प्रक्रिया है। यहाँ पर सही पूछा जा रहा है, सही क्या हो जाएगा? यहाँ पर बी हो जाएगा। सेकेंड, थर्ड एंड फोर्थ यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, हर्शकोविट्स ने, नाम याद रखिएगा, हर्शकोविट्स ने पर संस्कृति ग्रहण के स्वरूप बताए थे। पहला था विरोधात्मक पर संस्कृति ग्रहण। ठीक है, पहला क्या हो जाएगा? विरोधात्मक पर संस्कृति ग्रहण हो जाएगा। दूसरा हो जाएगा प्रति पर संस्कृति ग्रहण। दूसरा क्या होगा? प्रति पर संस्कृति ग्रहण होगा। तीसरा परा परा पर संस्कृति ग्रहण। ठीक है, तीसरा क्या हो जाएगा? परा संस्कृति ग्रहण हो जाएगा। और जो चौथा है वो ऐच्छिक पर संस्कृति ग्रहण है। ठीक है, चौथा क्या है? ऐच्छिक पर संस्कृति ग्रहण है। और फिर लास्ट में सुदूरवर्ती पर संस्कृति ग्रहण की इन्होंने बात की है, सुदूरवर्ती पर संस्कृति ग्रहण। ठीक है, तो ये जो स्वरूप है पर संस्कृतिकरण के, ये हर्शकोविट्स के द्वारा बताए गए हैं। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, जनरीतियां रूढ़ियां बन जाती हैं जब उनकी पूर्ति समूह के कल्याण के लिए आवश्यक और महत्वपूर्ण समझी जाने लगती है। समाज उनके उल्लंघन के प्रति अधिक अधिक सहिष्णुता दर्शाने लगता है। लोग उपहास और हल्की आलोचना जैसी अनौपचारिक अभिमितियों का सहारा लेने लगते हैं। उचित और अनुचित संबंधी विचार उनसे जुड़ने लगते हैं। यहाँ पर सही क्या होगा? यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा?
डी हो जाएगा, फर्स्ट एंड फोर्थ, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। प्रश्न है, जो प्रतिमान स्थिर होते हैं और एक संस्कृति से दूसरी संस्कृति में एवं एक युग से दूसरे युग में भिन्न नहीं होते हैं वह कहलाते हैं। सांस्कृतिक सार्वभौमिकताएं, सांस्कृतिक विशिष्टताएं, सांस्कृतिक अवशेष और सांस्कृतिक पूर्णताएं यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या होगा यहाँ पर? सांस्कृतिक सार्वभौमिकताएं, विकल्प ए यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न है, निम्न में से किस एक का प्रयोग मिल्टन सिंगर एवं मैकेम बेरेट ने भारत में सामाजिक परिवर्तन से संबंधित अपने अध्ययनों में किया? संस्कृतिकरण और पश्चिमीकरण, लघु परंपरा और दीर्घ परंपरा, संरचनात्मक सिद्धांत, नियति विकासीय तथा विषम जातीय प्रारूप। सही क्या होगा? इनमें से किसका प्रयोग मिल्टन सिंगर एवं मैकेम बेरेट ने भारत में सामाजिक परिवर्तन से संबंधित अपने अध्ययनों में किया है? सही क्या होगा यहाँ पर? लघु और दीर्घ परंपरा। हालांकि ये जो अवधारणाएं हैं लघु और दीर्घ परंपरा की, वो रॉबर्ट रेडफील्ड द्वारा दी गई हैं, ठीक है, रॉबर्ट रेडफील्ड के द्वारा दी गई है। लघु परंपरा की बात की जाए तो लघु परंपरा क्या है, स्थानीय स्तर पर होती है, और जो दीर्घ परंपरा है वो राष्ट्रीय स्तर की परंपरा है। लघु परंपरा आलिखित होती है और जो दीर्घ परंपरा है वो लिखित परंपरा है। लघु परंपरा अशास्त्रीय परंपरा मानी जाती है, जबकि जो दीर्घ परंपरा है उसका वर्णन शास्त्रों में मिलता है, ठीक है। और लघु परंपरा कम व्यवस्थित होती है और जो दीर्घ परंपरा है वो अधिक व्यवस्थित मानी जाती है। ये रॉबर्ट रेडफील्ड ने कॉन्सेप्ट दिया था सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया का विश्लेषण करने के लिए। रॉबर्ट रेडफील्ड ने सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया का विश्लेषण करने के लिए ये अवधारणाएं लघु परंपरा और दीर्घ परंपरा की अवधारणा दी थी। नेक्स्ट है, किसने मादक द्रव्य व्यसन के परिप्रेक्ष्य में सामाजिक अधिगम के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है? Sutherland, Bandura, Akers and Burgess, Abraham Wilker यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन सी होगा, Akers and Burgess, option C यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस एक ने मलिन बस्तियों में रहने वालों की आपराधिक क्रियाओं के लिए व्यसन विहीन अपराध की अवधारणा प्रतिपादित की है? टैफ्ट, सदरलैंड, संपूर्णानंद, क्लिनॉड यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर क्या हो जाएगा? टैफ्ट हो जाएगा। टैफ्ट का एक आता है प्रश्न इस तरीके से, यदि उच्च वर्ग के व्यक्तियों द्वारा किया जाने वाला अपराध श्वेत वसन अपराध कहा जाता है तो फिर झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले व्यक्तियों द्वारा किया जाने वाला जो अपराध है उसे हम व्यसन विहीन अपराध कहेंगे। इस तरीके से किसने कहा है, स्टेटमेंट आता है, तो ध्यान रखिएगा टैफ्ट का कहना है, ठीक है। और हालांकि इस तरीके से वर्गीकरण अपराध का करना उचित नहीं है, ठीक है। अपराध की जो मूल्य आदर्श है जो होते हैं उनसे तय किया जाता है अपराध, ना कि किसी पद से, स्टेटस से लेकर हम उसको कहेंगे कि अपराध है, या हम जाति से जोड़ लें हम तो उसके आधार पर हम अपराध को परिभाषित करें, ठीक है। ये इस तरीके से करना गलत है, ये इनका टेफ्ट का कहना था, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, सामाजिक संरचना की परिभाषा अंतःक्रियारत सामाजिक शक्तियों के जाल के रूप में किसने की है? ऑप्शंस है E W Stewart, Talcott Parsons, Karl Mannheim, Nadel. यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या हो जाएगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? कॉल मैनहीम हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आइडियोलॉजी एंड यूटोपिया ये किसकी पुस्तक है? कॉल मैनहीम की है। और इन्होंने जो नियंत्रण के प्रकार बताए थे सामाजिक नियंत्रण के, वो दो बताए थे, प्रत्यक्ष सामाजिक नियंत्रण और अप्रत्यक्ष सामाजिक नियंत्रण, ठीक है। प्रत्यक्ष सामाजिक नियंत्रण और अप्रत्यक्ष सामाजिक नियंत्रण की बात कॉल मैनहीम ने की है। नेक्स्ट है, या किसने कहा है कि निर्धनता एक व्यक्ति के लिए उन वस्तुओं की अपर्याप्त आपूर्ति है जिसकी उपलब्धि उसके स्वयं तथा उसके आश्रितों के स्वास्थ्य और शक्ति के अनुरक्षण के लिए अपेक्षित है। ऑप्शंस में Gillen and Gillen, J G Goddard, Elliott and Merrill, C B Memoria यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या होगा? इस तरीके से निर्धनता, गरीबी को किसने परिभाषित किया है? यहाँ पर सही हो जाएगा J G Goddard, option B यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, an introduction to social anthropology किसकी है पुस्तक? MacIver and Page, Ogburn and Nimkoff, Majumdar and Madan, Gillen and Gillen यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। ये किसकी पुस्तक हो जाएगी? An introduction to social anthropology, Majumdar and Madan, option C यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इनकी कुछ और भी पुस्तकें हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, जैसे कि caste and communication, caste and communication in an Indian village, ये किसकी है? मजूमदार की है। इसके अलावा अ ट्राइब इन ट्रांजिशन, ठीक है, ये भी इनकी हो जाएगी। और इसके अलावा हो जनजाति पर इन्होंने अध्ययन किया है, इसे भी आप ध्यान में रखेंगे, हो जनजाति पर इनका अध्ययन है। A tribe in transition, caste and communication in an Indian village, ये इनकी कुछ बुक्स हैं। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, नियोजन लोगों की सहभागिता से किसी देश की सरकार द्वारा परिवर्तन का एक चेतन प्रयास है। इन शब्दों में नियोजन को निम्न में से किसने परिभाषित किया है? Gunnar Myrdal, Keith Griffin, Lewis Larwin, Jawaharlal Nehru. नियोजन लोगों की सहभागिता से किसी देश की सरकार द्वारा परिवर्तन का एक चेतन प्रयास है। इन शब्दों में नियोजन को निम्न में से किसने परिभाषित किया है?
Gunnar Myrdal, option A यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि स्व और समाज जुड़वा बच्चे हैं? Margaret Mead, Goffman, C H Cooley, M Ginsberg, यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या हो जाएगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन सी होगा, सी एच कूले होगा। ठीक है, सी एच कूले हो जाएगा। कूले ने स्व विकास को ही समाजीकरण कहा, जो सेल्फ डेवलपमेंट है उसको ही इन्होंने समाजीकरण कहा था। ठीक है, स्व विकास को समाजीकरण कहा है किसने? कूले ने। इसे आप ध्यान में रखेंगे। और कूले मीड की तरह ही कहते हैं कि जो सेल्फ एंड सोसाइटी है ये अलग-अलग नहीं है बल्कि एक ही है। ठीक है, सेल्फ एंड सोसाइटी अलग-अलग नहीं है बल्कि एक ही है, ये कूले एंड मीड का कहना था। और यहाँ पर जो सेल्फ एंड सोसाइटी को जुड़वा बच्चे कहा गया है वो कूले के द्वारा कहा गया है। नेक्स्ट है, सोसाइटी कल्चर एंड पर्सनैलिटी पुस्तक के लेखक कौन है? P A Sorokin, Max Weber, Talcott Parsons, L A White यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सोसाइटी कल्चर एंड पर्सनैलिटी ये पुस्तक किसकी हो जाएगी? बुक्स एंड ऑथर्स पर क्लासेस अभी जल्द ही ली गई हैं। यहाँ पर सही क्या होगा? ऑप्शन ए होगा सोरोकिन। सोरोकिन यहाँ पर राइट है। एंड सोरोकिन की भी कुछ इंपॉर्टेंस बुक्स देख लेते हैं, जैसे कि पहली है क्राइम एंड पनिशमेंट। ठीक है, क्राइम एंड पनिशमेंट ये एक हो जाएगी। इसके अलावा एलिमेंट्स ऑफ Sociology हो जाएगी, एलिमेंट्स ऑफ Sociology ये हो जाएगी। इसके अलावा system of sociology, system of sociology हो जाएगी, द Sociology ऑफ रेवोल्यूशन हो जाएगी। ठीक है, सोशल मोबिलिटी, इसके बारे में तो कई बार बताया गया है, सोशल मोबिलिटी भी ये उनकी हो जाएगी। सोशल एंड कल्चरल डायनेमिक्स ये भी इनकी पुस्तक हो जाएगी। एंड इस बुक में इन्होंने सामाजिक परिवर्तन का सांस्कृतिक गत्यात्मकता का सिद्धांत दिया था। इससे संबंधित प्रश्न एग्जाम्स में पूछा जाता है। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, भारत के संविधान की किस धारा में व्यक्त है कि चौदह वर्ष से नीचे के आयु का कोई भी बालक किसी फैक्ट्री या खान में काम नहीं करेगा और ना ही किसी खतरनाक रोजगार में नियुक्त होगा? यहाँ पर सही क्या हो जाएगा?
धारा 24, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, गुटों के द्वारा ग्रामीण राजनीति का अध्ययन किसने किया है? Partha Chatterjee, David Hardiman, Tom Brass, Shahid Amin यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। गुटों के द्वारा ग्रामीण राजनीति का अध्ययन इनमें से किसके द्वारा किया गया है? सही होगा डेविड हार्डीमैन, बी यहाँ पर सही हो जाएगा। एंड लास्ट है, निम्न में से किसने प्रभु जाति की अवधारणा की जगह प्रभु समुदाय की अवधारणा का प्रयोग करने का सुझाव दिया? M N Srinivas, S C Dubey, Roy Burman, Robert Bierstedt यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या हो जाएगा? प्रभु जाति की अवधारणा की जगह प्रभु समुदाय की अवधारणा के प्रयोग का सुझाव इनमें से किसके द्वारा दिया गया है? रॉय बर्मन के द्वारा। ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। एम एन श्रीनिवास ने प्रभु जातीय यानी कि जो डोमिनेंट कास्ट का कॉन्सेप्ट है वो दिया है। इसके जो लक्षण बताते हैं एम एन श्रीनिवास वो तीन बताते हैं, ठीक है। एक तो जनसंख्यात्मक शक्ति बताते हैं, ठीक है, जनसंख्यात्मक शक्ति, जनसंख्या में ज़्यादा होनी चाहिए। आर्थिक शक्ति, आर्थिक शक्ति में वो भूमि क्षेत्र की बात करते ज़्यादा होनी चाहिए। और तीसरा है राजनीतिक शक्ति। ये तीनों शक्तियाँ जिसमें होंगी उसको श्रीनिवास कहते हैं वो एक प्रभु जाति है। एस सी दुबे ने प्रभु व्यक्ति की अवधारणा दी थी, इसे आप ध्यान में रखेंगे, प्रश्न पूछा जाता है। तो आज की क्लास में बस इतना ही। आई होप ये आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा।